नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक बिहार अनुदेशक भर्ती 2023 बहुत ज़्यादा परेशान है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वाले। रीज़न क्या है आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, मांगा गया क्वालिफिकेशन जो कि डीजीटी भारत सरकार के द्वारा निर्धारित क्वालिफिकेशन के बिल्कुल अलग है। आपको मैं पहले ये लेटर दिखाता हूँ जो बिहार तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा जारी किया गया है। गलती तकनीकी सेवा आयोग की नहीं है, श्रम संसाधन विभाग के द्वारा जो भेजा गया है इन लोगों ने वही प्रिंट किया है। अभी फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि क्वालिफिकेशन मांगा गया है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए भी इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, ठीक है, जो कि बिल्कुल नहीं है, गलत है, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहूँगा डीजीटी का जो ऑफिशियल लेटर 2022 में रिवाइज्ड हुआ है, पहले उसको देखिए। अगर आपको ये जो हाथ में आई हुई नौकरी, जो भी ट्रेंड कैंडिडेट है CITS के इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के, चाहते हैं कि उनको नौकरी फिर से मिल जाए, मतलब आपने ट्रेनिंग की है, आपने इंतज़ार किया है, अगर आपको नौकरी चाहिए तो जो मैं बात कहूँगा आप उसको बिल्कुल फॉलो करेंगे, नहीं करेंगे तो ये नौकरी आपके हाथ से चली जाएगी। ये सारी चीज़ हो सकता है कि किसी के चाहने वश हो रहा हो, जानबूझ के किया जा रहा हो, लेकिन जो भी हो रहा है नियम के खिलाफ हो रहा है। चलिए मैं आपको ऑफिशियली डीजीटी के द्वारा जो निर्धारित किया गया क्वालिफिकेशन मैं वो आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो है डीजीटी के द्वारा जारी किया गया 2022 में इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का ऑफिशियल क्वालिफिकेशन है, जिसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि आपका डिग्री इन इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग होनी चाहिए, डिग्री या डिप्लोमा आपका है तो काम चल जाएगा। और फ्रेंड्स वहाँ पे क्या दिया हुआ था, इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, जो कि बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने इलेक्ट्रिकल के बाद CITS ट्रेनिंग किया होगा, कैंडिडेट नहीं के बराबर होंगे। अब पता नहीं ये जानबूझ के किया जा रहा है या फिर टेक्निकल एरर है। जानबूझ के अगर किया गया होगा तो वो लोग नहीं मानने वाले हैं। आपको हो सकता है कि 5 से 10 बार भी पटना जाना पड़े इस नौकरी को। अगर आप लेना चाहते हैं, आप इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड से CITS किए हुए हैं, तो अब मेरी बात को अच्छे से सुनिएगा, क्योंकि आपके जैसे कुछ कैंडिडेट हैं जो ऑलरेडी वहाँ जाके इन सभी बातों को रख चुके हैं, उसको सुधारने की बात कर चुके हैं, जिसमें से फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे अभिमन्यू सर का नंबर दिख रहा होगा और साथ में मुकेश सर का नंबर दिख रहा होगा। आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इन लोगों से, क्योंकि फ्रेंड्स ये लोग ऑलरेडी कल भी जाने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको नौकरी मिले तो आप इनका फुल सपोर्ट करिए। बात ये पता चली है इन लोगों को कि ज़्यादा लोगों के वहाँ ना जाने के कारण से 3 4 5 लोग वहाँ जा पा रहे हैं, 2-3 लोग ही जा पा रहे हैं, जिस कारण से वो लोग सुनवाई नहीं कर रहे हैं ढंग से। उनका कहना है कि मास सब मास मतलब कि ज़्यादा लोगों में आप वहाँ पे उपस्थिति अपनी दर्ज कराएँ, ताकि जो आगे का उसमें अगर सुधारना होगा तो उसको सुधारने का काम किया जा सकेगा। अन्यथा डीजीटी के नियम के अनुसार ये वैकेंसी गलत है, इस पर कोर्ट केस एकदम बनता ही है। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक वाले जो भी हैं वो तो कोर्ट केस करेंगे ही, क्योंकि फ्रेंड्स उनको यहाँ पे मौका नहीं दिया जा रहा है। आफ्टर ट्रेनिंग, ट्रेनिंग करने के इतने दिनों के बाद नौकरी का इंतज़ार करने के बावजूद भी अगर आपको यहाँ पे एलिजिबल नहीं किया जाता है तो एक कोर्ट केस बनता ही है। तो ऐसे में फ्रेंड्स पहले कोर्ट केस नहीं करना है। अगर ये सही हो जाता है, 2-4 बार आपको पटना में भी जाना पड़े तो जाइए, जितने भी लोग सपोर्ट कर सकते हैं, छोटा सा ग्रुप होगा इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वालों का, हाथ से मिली हुई नौकरी चली जाएगी, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको बात समझ में आ गई होगी। मैंने दोनों सर का आपको नंबर दे दिया है, साथ में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप उस लिंक से जुड़ जाइएगा। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक जिन्होंने भी CITS ट्रेनिंग किया है, ताकि आप समय पे अपडेट रहें और समय पे बुलाने पे साथ दे पाएँ अपने साथियों का। उम्मीद करते हैं कि फ्रेंड्स आपको बात अच्छे समझ में आई होगी। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।